बिहार आके परफॉर्मेंस करना अपने लोगों के बीच में मुझे दूसरे ऑस्कर की जरूरत नहीं, यही ऑस्कर है। मैं जब आया तो देखा कि यार मेट्रो का काम चल रहा है, बड़े बड़े ओवर ब्रिजेस बन रहे हैं, ऐसा लगा कि पटना पटाया बन जाएगा। तो पटना पटाया बन जाए, मेरी <laughs> शुभकामना है।
तमाम भोजपुरी एक्टर जो है अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। पवन सिंह, क्या अगर आपको मौका मिले बिहार लोकसभा या विधानसभा में तो क्या चुनाव लड़ना चाहे?
देखा देखी कोई काम मत करना मेरे भाई। तो मैंने गर्व में ही कॉमेडी करना सीख लिया था, तो बाहर आके ये शुरू हो गया। मिला मुझे मेरा एक शो काफ़ी सुपर डुपर हिट हुआ, Bhauji Number-1, आप लोगों ने भी देखा होगा, आपके घर वालों ने भी देखा होगा।
देखिए, हंसना हंसाना जीवन का मूल्य चीज़ है और लोगों को हंसाने में बिहार के बेटे हैं, बिहार के लाल हैं, बिहार आए हैं, लगातार कई टीवी चैनलों में काम किए, एंकरिंग किए, लोगों को हंसाए। भोजपुरी में तो आपने जलवा ही बिखेर दिया। सबसे पहले बिहार में आपका स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद। और priyesh sinha मेरा नाम हुआ। ये आपस में हमें प्रियसवा भी बोलते हैं, प्रिंस भी बोलते हैं, पीयूषवा भी बोलते हैं। लेकिन ये जो प्यार और मोहब्बत मुझे मिला है, आप लोगों ने लाइव शो में आज देखा भी कि एक परफॉर्मेंस के बाद दूसरी परफॉर्मेंस के लिए हल्ला मचा दिया लोगों ने, और जब तक परफॉर्मेंस हुई नहीं, मतलब इतना प्यार, इतना प्यार। और सच बताऊं, ये as a Bihari performer Bihar आके परफॉर्मेंस करना अपने लोगों के बीच में मुझे दूसरे ऑस्कर की जरूरत नहीं, यही ऑस्कर है।
बिहार के लोगों को बिहार से बाहर इंडस्ट्री में जाना, बॉलीवुड इंडस्ट्री हो, भोजपुरी इंडस्ट्री हो, जैसे कॉमेडियन हो या हीरो एक्टिंग में जाना हो, तो कैसे?
बिहार वो धरती है जब इसने चाहा तो एक ऐसा बच्चा पैदा किया जो घाटे में चल रहे रेलवे को मुनाफे में ले आया, ऐसा पॉलिटिशियन दिया। बिहार ने जब चाहा तो एक ऐसा सपूत दिया जो बॉलीवुड इंडस्ट्री में गया तो पूरी बॉलीवुड गाने लगी, जिया हो बिहार के लाला। बिहार वो जगह है जब इसने सपूत दिया, देशभक्त दिया, तो वीर कुंवर सिंह का नाम, उनका गौरव, उनका गाथा, उनका शौर्य पूरा दुनिया जानता है। तो बिहार वो धरती है जब भगवान बुद्ध, भगवान महावीर, है ना, सिख धर्म, हिंदू धर्म, सबका सबका एक हमारा समझिए कि सबसे बड़ा धाम यहाँ पे है। तो बिहार वो धरती है जो उर्वरा से, उत्साह से, उमंग से भरी हुई है। और हमें यह है कि एफर्ट लगाना पड़ता है, खुद ही लगाना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो होनी चाहिए वो नहीं है। और पर ऐसा नहीं है कि हो नहीं रहा, विकास नहीं हो रहा, बहुत तेज़ी से हो रहा है। और मैं जब आया तो देखा कि यार मेट्रो का काम चल रहा है, बड़े बड़े ओवर ब्रिजेस बन रहे हैं, ऐसा लगा कि पटना पटाया बन जाएगा। तो पटना पटाया बन जाए, मेरी <laughs> शुभकामना है। और बाकी जो बिहारी जिस फील्ड में है काम कर रहे हैं, बहुत तरक्की कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और अपने मेहनत के बल पे आगे।
आपको एक्टिंग के क्षेत्र में और या कॉमेडियन के क्षेत्र में आने की प्रेरणा कहाँ से मिली?
एक्टिंग और कॉमेडी के क्षेत्र में आने की प्रेरणा बचपन से मिली मेरे को, है ना, क्योंकि मेरी मम्मी जब गर्भ में मैं था उनके, तो मम्मी पापा दोनों जॉनी लीवर साहब के, सुरेंद्र शर्मा साहब के कैसेट सुनते रहते थे।
तो मैंने गर्भ में ही कॉमेडी करना सीख लिया था, तो बाहर आके ये शुरू हो गया बस। तो इस तरह से 2007 में एक छोटा ब्रेक मिला मुझे, the great Indian laughter champion show Star One channel पे आता था और फिर वो सिलसिला चलता रहा। फिर महुआ में एक ब्रेक ब्रेक मिला मुझे, मेरा एक शो काफ़ी सुपर डुपर हिट हुआ, Bhauji Number-1, आप लोगों ने भी देखा होगा, आपके घर वालों ने भी देखा होगा, और उसके बाद से वो फिर सिलसिला चलता रहा।
एक सवाल और है, चुनाव का माहौल है और तमाम भोजपुरी एक्टर जो है अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। पवन सिंह हालांकि आजमाए लेकिन टिकट नहीं मिला। क्या अगर आपको मौका मिले बिहार लोकसभा या विधानसभा में तो क्या चुनाव लड़ना चाहेंगे?
देखिए, बिहार के लाल जो हैं और राजनीतिक परिवेश की समझ और बुद्धि, ये बिल्कुल हर बिहारी के अंदर बाय फॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट होता है।
बिहार के लाल हैं आप।
मैंने आज अपने एक्ट में भी आप लोगों को परफॉर्म करके सुनाया, दिखाया। लेकिन चुनाव लड़कर लोगों की सेवा कर पाना, I think ये मेरे बस का नहीं। मैं हंसी के माध्यम से, मुस्कुराहट के माध्यम से, प्रेम फैला के इस माध्यम से लोगों का ज़रूर सेवा करता रहूँगा। इलेक्शन और चुनाव के माध्यम से ये सारी चीज़ें करना बहुत एक एक ये सिर्फ ये नहीं कि मन, मंत्री बनना है, लाल बत्ती लेना है, इसके पीछे एक बहुत भारी जिम्मेवारी है और उस जिम्मेवारी को जब तक लेने लायक आप नहीं बनते तो देखा देखी मत करिए। मैं हर बिहारी को बोलूँगा, कोई काम, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। गांव से एक बंदा राइटर निकला तो सब राइटिंग कर रहे हैं, एक बंदी डांसर निकली तो सब डांस कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखा देखी कोई काम मत करना मेरे भाई।
ये थे हमारे साथ priyesh sinha जी, जिन्होंने साफ साफ कहा है कि लोगों को हंसाएंगे और हंसाते रहेंगे। इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे Deswa News के साथ।